तो जैसा कि आप सभी को पता होगा, IGNOU ने जून 2024 एग्जाम के लिए जो एग्जामिनेशन फीस सबमिशन का पोर्टल है स्टार्ट कर दिया है। IGNOU ने एग्जामिनेशन फीस सबमिशन का पोर्टल स्टार्ट तो कर दिया है, लेकिन इसमें एक ऐसा एरर है जिसके वजह से काफ़ी सारे बच्चे परेशान हैं। और आज मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं कि ये जो समस्या है इसका किस तरीके से आप समाधान निकाल सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। एग्जामिनेशन फीस सबमिट करने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा। इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और यहाँ पर आने के बाद जब आप सबसे नीचे करेंगे, इस डिक्लेरेशन को टिक करेंगे और यहाँ proceed to fill online examination form, जब आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अपना अकाउंट लॉगिन करना होता है, इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर डालना होता है, प्रोग्राम कोड आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होता है और उसके बाद फिर यहाँ पर आपको क्षेत्र बताना होता है कि आप कौन से क्षेत्र में एग्जाम देना चाहते हैं। जैसे कि दिल्ली में एग्जाम देना चाहते हैं तो आपको दिल्ली सेलेक्ट करना होता है और वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा जाता है सेम टू सेम आपको यहाँ पर लिखना होता है। और जैसे ही सबमिट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है एग्जामिनेशन सेंटर और इस लिस्ट में आपको बताया जाता है कि एग्जाम देने के लिए जो आपने क्षेत्र सेलेक्ट किया उस क्षेत्र में कितने एग्जाम सेंटर अवेलेबल है। तो यहाँ पर आपको अपने अकॉर्डिंग जो आपको सही लगता है या फिर जहाँ पर आप एग्जाम देना चाहते हैं या फिर जो आपके नियर बाई हो वो आपको सेलेक्ट करना होता है। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको अपना बेसिक सा डिटेल्स देना होता है और यहाँ पर आपको बताना होता है कि आप कौन कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं। तो आप यहाँ पर जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं या फिर जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल रहते हैं वो आपको यहाँ पर इस तरीके से सेलेक्ट करना होता है। जैसे कि 8 सब्जेक्ट का एग्जाम देना है तो यहाँ पर आपको पूरा 8 सब्जेक्ट इस तरीके से सेलेक्ट करना होता है। लेकिन यहाँ पर Problem क्या आ सकता है कि जैसे कि मान लीजिए कि आपको 8 सब्जेक्ट का एग्जाम देना है और जैसे ही आप यहाँ पर सब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको एरर मैसेज देखने को मिल सकता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ भी देख सकते हैं। इस तरीके से आपको रेड कलर में लिख करके दिया जाएगा और इसमें आपको ये बताया जाता है कि यहाँ पर आपने जो एग्जाम सेंटर सेलेक्ट किया है एग्जाम देने के लिए, आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग उस एग्जाम सेंटर पर सीट अवेलेबल नहीं है, सीट जो है वो फुल हो चुका है। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे तो ये दिया गया है BHIC 113, ये जो सब्जेक्ट का एग्जाम है एक स्टूडेंट है इस वाले एग्जाम सेंटर पर देना चाहते हैं, लेकिन इस वाले एग्जाम सेंटर पर जो ये सब्जेक्ट है इसके लिए सीट फुल हो चुका है। तो ऐसे में एग्जामिनेशन फीस जो है आपका सबमिट नहीं होगा। तो यहाँ पर इनका ये 4 सब्जेक्ट में दिखा रहा है। इसके अलावा आप इनका देख सकते हैं, इन्होंने फिर दूसरे एग्जाम सेंटर पर ट्राई किया, ये एग्जाम सेंटर का कोड है और ये सब्जेक्ट कोड है। ये जो है, ये जो सब्जेक्ट दिया गया है BHIC 113, इसका एग्जाम इस वाले एग्जाम सेंटर पर देना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर भी सीट फुल हो चुका है। इसके अलावा आप इनका भी देख सकते हैं। तो आपके साथ भी यहाँ पर ये Problem आ सकता है, यानी कि जिस भी एग्जाम सेंटर पर आप एग्जाम देना चाहते हैं वहां पर आपके सब्जेक्ट का सीट फुल हो चुका है, तो उस वाले एग्जाम सेंटर पर आपका एक सब्जेक्ट का, 2 का, 3 का, 4 का जो एग्जामिनेशन फीस है वो सबमिट नहीं होगा। इस तरीके से आपको एरर दिखाया जाएगा।
तो अब जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको आप ध्यान से समझिए। सबसे पहले यहाँ पर आपका कन्फ्यूजन रहता है कि अगर हमारे साथ भी ऐसा Problem आता है तो क्या हम, जैसे कि हमारे पास 8 सब्जेक्ट है, 4 सब्जेक्ट का एग्जाम हम किसी दूसरे एग्जाम सेंटर पर और 4 सब्जेक्ट का एग्जाम जिसका फीस सबमिट नहीं हो रहा है वो दूसरे एग्जाम सेंटर पर दे सकते हैं या फिर नहीं। यानी कि आप टोटल 8 सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं, 4 किसी दूसरे एग्जाम सेंटर पर और 4 दूसरे एग्जाम सेंटर पर, तो ऐसा आप कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे क्या क्या आपको Problem देखने को मिल सकता है वो भी आप समझ लीजिए। तो ये मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाऊंगा, फिर आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। आप जो है एग्जामिनेशन फीस सबमिट करने के लिए इस वाले पेज पर आते हैं, आप अपना सभी डिटेल्स देते हैं, सबमिट पर क्लिक करते हैं और आपको जो है सभी सब्जेक्ट का एग्जाम मोतीलाल नेहरू कॉलेज पर देना है। लेकिन यहाँ पर जब आप फीस को सबमिट करते हैं तो इस तरीके से आपको एरर मैसेज दिखाया जाता है, जिसमें यह बताया जाता है कि 4 सब्जेक्ट का जो सीट है वो फुल हो चुका है। तो ऐसे में आपके पास ऑप्शन ये रहता है कि आप कोई दूसरा एग्जाम सेंटर सेलेक्ट कीजिए जिस पर सभी सीट अवेलेबल हो, यानी कि आपके सभी सब्जेक्ट का जो एग्जाम फीस है वो सबमिट हो जाए। लेकिन आपका ये सवाल रहता है कि हम 4 सब्जेक्ट का एग्जाम मान लीजिए कि मोतीलाल नेहरू कॉलेज में और जो 4 सब्जेक्ट का एग्जाम फीस सबमिट नहीं हो रहा है, जिसमें कि जो 4 सब्जेक्ट है जिसका सीट मोतीलाल नेहरू कॉलेज में फुल हो चुका है, क्या हम वो 4 सब्जेक्ट का एग्जाम ये जो दूसरा कॉलेज है इसके अलावा कोई और भी हो सकता है, जैसे कि यहाँ पे है एग्जाम्पल के लिए BES college, इसमें दे सकते हैं या फिर नहीं। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो ऐसे में ये रहेगा कि जो आपका पहले वाला एग्जाम सेंटर है वो कैंसिल हो जाएगा। मान लीजिए कि 4 सब्जेक्ट का एग्जाम आपने मोतीलाल नेहरू कॉलेज के लिए सबमिट कर दिया और 4 सब्जेक्ट का एग्जाम आपने BES college के लिए, तो ऐसे में जो आपका पहला वाला एग्जाम सेंटर रहता है वो कैंसिल हो जाता है। और जो दूसरी बार आप कॉलेज सेलेक्ट करते हैं या फिर दूसरी बार जो भी एग्जाम सेंटर आप सेलेक्ट करते हैं तो उसी पर आपको सभी सब्जेक्ट का एग्जाम देने के लिए जाना होता है। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको एक स्टूडेंट का दिखा रहा हूँ, तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि साफ साफ लिखा गया है कि अगर आप 2 बार एग्जाम फॉर्म को फिलअप करते हैं तो ऐसे में जो आपका लेटेस्ट वाला एग्जाम सेंटर रहता है, यानी कि जो दूसरी बार में आप एग्जाम सेंटर सेलेक्ट करेंगे वही आपको अलॉट किया जाएगा और जो पहले आपने सेलेक्ट कर रखा है उसको कैंसिल कर दिया जाएगा। तो ध्यान रखिए, अगर आपके पास 8 सब्जेक्ट है तो सभी सब्जेक्ट का एग्जाम आपको एक ही एग्जाम सेंटर पर देना होगा। 4 सब्जेक्ट का एग्जाम आप दूसरे एग्जाम सेंटर पर और 4 सब्जेक्ट का एग्जाम किसी दूसरे एग्जाम सेंटर पर नहीं दे सकते हैं। और जब आप 2 बार एग्जाम फॉर्म को फिलअप करेंगे और 2 बार अलग अलग एग्जाम सेंटर को सिलेक्ट करते हैं तो आपका 2 कंट्रोल नंबर जनरेट होगा और जब आपका हॉल टिकट आएगा तो दोनों को ही मर्ज कर दिया जाएगा और आपका एक ही हॉल टिकट जारी किया जाएगा। और जो दूसरी बार आप एग्जाम सेंटर को सिलेक्ट करते हैं वहीं पर आपको सभी सब्जेक्ट का एग्जाम देने के लिए जाना होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।